Hello and good morning everyone, welcome to Utkarsh classes. This is your class of current affairs analysis. और current affairs के लिए हम लोग जो पेपर यूज करते हैं वो न्यूज़पेपर है द हिंदू। द हिंदू के अंदर भी एक स्पेसिफिक एडिशन यूज करते हैं, वो है दिल्ली एडिशन। पर अगर आपके घर पे कोई दूसरा एडिशन आता है या फिर आप कोई दूसरे एडिशन को अगर फॉलो करते हैं तो भी कोई चिंता की बात नहीं है, क्योंकि जो रीजनल न्यूज़ है, सिटी बेस्ड न्यूज़ है, वो हम लोग वैसे भी नहीं लेते हैं, तो हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी कि हम लोग जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ करेंगे वो सारे पेपर में आने ही वाली है। कारण क्योंकि वो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। आज है डेट थर्टीन्थ अक्टूबर और हम सभी लोग 10 बजे मिल चुके हैं, जैसे हमेशा मिलते हैं। तो चलिए सबका स्वागत करते हैं। यहाँ पे अर्पित जी, यो यो 365 जी, अभिनंदन जी, शिविका जी, अर्पित जी, ऋतिक जी, स्वदेश जी, विकास जी, गौतम जी, रिमझिम जी, सभी को गुड मॉर्निंग, सभी का स्वागत है। और आपकी अपनी क्लास स्टार्ट हो चुकी है। अगर आपके जान पहचान वाले कोई दूसरे लोग हैं जो डेली क्लास करते हैं उनको बुला लीजिए भाई। हम लोग शुरुआत करते हैं ब्रेन बूस्टर से। ब्रेन बूस्टर क्या कह रहा है? ब्रेन बूस्टर कह रहा है as per recent government data which state has the highest gap in infant mortality rate between boys and girls in 2020। 2020 का जो डेटा है वो अभी आया है। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट के अंदर बॉयज और गर्ल्स के बीच में हाईएस्ट गैप कौन से स्टेट के अंदर आया है, ये हमसे पूछा गया है। सबसे पहले तो हमें समझना होगा कि इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट आखिर होती क्या है। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट की अगर हम लोग बात करें तो इसे शॉर्ट में हम लोग बोल देंगे I am R. इसका मतलब है कि हर हजार बच्चों पे 1000 इन्फेंट्स पे, इन्फेंट मतलब जो गोदी में नहीं बच्चे होते हैं सबसे ज्यादा, तो सबसे ज्यादा जो गोदी में बच्चे हैं 1000 इन्फेंट्स में कितने लोगों, आ, कितने बच्चों की डेथ हो गई है, ये होता है इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट। मान लेते हैं कि हर हजार बच्चे जो पैदा होते हैं उसमें से 35 बच्चे मर जाते हैं, तो ये क्या हुआ, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट। ठीक है, चलिए आंसर आने शुरू हो गए हैं। शुभम जी, श्रुति जी, ऋतिक जी, बी और सी आंसर आ रहे हैं, हरियाणा और छत्तीसगढ़। ओके, शुभम जी हरियाणा, पीयूष जी हेलो, ज्योति जी बी, अंजलि जी हरियाणा, जितेंद्र जी बी। काफी लोगों को हरियाणा लग रहा होगा, इसलिए बी में यहाँ पे काफी सारे आंसर देख पा रहा हूं। इनफैक्ट ऋतिक जी को छोड़ के अभी तक सी नहीं दिखाई दिया है, सब लोग हरियाणा बोल रहे हैं। चलिए अब गैप के बारे में बता देता हूं। हाईएस्ट गैप, गैप मतलब अगर हजार बच्चे मर रहे हैं, मान लीजिए हजार में से 20 बच्चों की डेथ हो जा रही है इन्फेंसी के दौरान ही, 20 बच्चे चले जा रहे हैं। अब इसमें से 8 बॉयज हैं, 8 बॉयज हैं और 12 गर्ल्स हैं। क्या है, 12 गर्ल्स हैं। इन दोनों के बीच में गैप कितना होगा, इन्फेंट मॉर्टेलिटी में बॉयज और गर्ल्स के बीच में गैप कितना हुआ? चार का। तो ये जो गैप है, ये गैप सबसे ज्यादा वाइड किस स्टेट के अंदर है, ये हमसे पूछा गया है। चलिए एक आंसर आया अपर्णा जी का C, okay. Good morning Komal ji, Shweta ji good morning, Piyush ji good morning, Aakrit ji B. चलिए इसका आंसर होगा हरिया-, छत्तीसगढ़, हरियाणा नहीं होगा, छत्तीसगढ़ होगा। याद रखेंगे सब लोग, हरियाणा नहीं होगा, छत्तीसगढ़ होगा। ठीक है, आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले आपको समझाया इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, उसके बाद में इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट में भी हाईएस्ट गैप, गैप किसकी बात हो रही है, जो अगर टोटल ब-, बीस बच्चे मरे हैं, फॉर एग्जाम्पल, ये एग्जाम्पल है, ऐसा डेटा नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगर ट्वेंटी इन्फेंट्स की डेथ हुई है पर थाउजेंड पे, आठ बॉयज थे और बारह गर्ल्स थे, तो इनके बीच में जो गैप होगा वो होगा चार का। तो ये गैप जो है वो हाईएस्ट कहां पे है, हाईएस्ट है छत्तीसगढ़ के अंदर। आसान एकदम, कोई दिक्कत नहीं। गुड मॉर्निंग गौतम जी। चलते हैं हमारे पेपर के फ्रंट पेज पे। ऐसा दिखता है हमारा पेपर। पहली जो हमारी न्यूज है वो inflation accelerate to seven point four one percent, highest since April. April के बाद में हाईएस्ट हमारी इन्फ्लेशन रेट है, तो ये मंथली आता है। आपने पढ़ लिया, हेडलाइन पढ़ ली, काम हो जाएगा। इसके ऊपर क्वेश्चन बने ये जरूरी नहीं है, क्यों? क्योंकि मंथली है। क्वार्टरली होता तो भी एक बार देख लेते, हाफ ईयरली होता, अगर एनुअल होता तब तो इंपॉर्टेंट हो जाता। जेंडर गैप, जेंडर गैप के अंदर हरियाणा है, इन्फेंट मॉर्टेलिटी में गैप जो है उसके बारे में पूछा गया है। ठीक है अशोक जी गुड मॉर्निंग। चलिए पहली इंपॉर्टेंट न्यूज जो है, home minister to launch Hindi version of first year MBBS books on October sixteen. ये हो रहा है कहां पे? एमपी के अंदर, एमपी मध्य प्रदेश में। मध्य प्रदेश में पहली बार देश में क्या होने जा रहा है, जो, अ, मेडिकल की एमबीबीएस की बुक है, एमबीबीएस मतलब डॉक्टरी की जो पढ़ाई होती है, एमबीबीएस की फर्स्ट ईयर की जो बुक है उसे हिंदी में भी लॉन्च किया जाएगा। और करेगा कौन? होम मिनिस्टर कौन है हमारे? अमित शाह। कौन है होम मिनिस्टर? अमित शाह। ये भी याद रखेंगे। यही बात यहां पे की गई है कि अभी फर्स्ट ईयर के लिए जो भी आपकी बुक्स हैं एमबीबीएस में पढ़ी जाने वाली एनाटॉमी वगैरह की, उन सारी बुक्स को हिंदी में लॉन्च किया जाएगा और ऐसा देश में पहली बार हो रहा है, इसलिए आपको, इसलिए आपको ये पढ़ना जरूरी है। डेट है यहाँ पे सोलह अक्टूबर। अब कुछ लोग इसके पक्ष में होंगे, कुछ लोग इसके विपक्ष में होंगे, ठीक है। और वैसे भी साउदर्न स्टेट जो है, साउदर्न इंडिया के जो स्टेट्स है, वहां के कुछ लीडर्स हैं वो हिंदी को नेशनल लैंग्वेज या फिर ऑफिशियल लैंग्वेज, अ, अनाउंस करने में, घोषित करने में थोड़ा सा अपोज कर रहे हैं। उनका कहना है कि रीजनल लैंग्वेजेस भी हैं वो इक्वली इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है ना, N E P, new education policy, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, इसमें भी ना रीजनल लैंग्वेज को, रीजनल लैंग्वेजेस को इंपॉर्टेंस दी जाएगी, इंपॉर्टेंस दी जा रही है। कारण क्या है, सिर्फ लैंग्वेज बैरियर की वजह से कोई टैलेंट बेकार नहीं जाना चाहिए। कुछ बच्चे होते हैं जिनको इंग्लिश मीडियम में पढ़ने का अवसर नहीं मिलता है, तो उसके बाद में अब सिर्फ इसलिए कि कोई हिंदी मीडियम से है या रीजनल लैंग्वेज में उसने पढ़ाई की है, तो इस कारण से उससे क्या कहते हैं उसका टैलेंट छीन लिया जाए, ये जरूरी नहीं है, ठीक है। तो इसलिए क्या कहते हैं न्यू एजुकेशन पॉलिसी पे रीजनल लैंग्वेजेस पे ध्यान देना है। उसके अंदर एक स्टेप और लिया है, थोड़ा सा क्लोज हुए हम लोग। एमबीबीएस के अंदर पहली बार एक बुक जो है वो फर्स्ट ईयर की आ रही है मार्केट में, एमपी में होगा। आपको इतना ही याद रखना है, ज्यादा आगे काम का आपके लिए अभी के लिए नहीं है। 16 अक्टूबर को लॉन्च हो, उस टाइम में अगर कोई चीज अनाउंस होती है तो वापस न्यूज़पेपर में आना ही है, वापस इसी क्लास में डिस्कस करना ही है। चलिए देखते हैं क्या कह रहे हैं बच्चे। प्रशांत जी गुड मॉर्निंग, शुभ प्रभात। जेंडर गैप हरियाणा है ना? हाँ जी है। Ashok ji good morning, Amit ji good morning sir, कैसे हैं आप? मैं बहुत बढ़िया हूं, आप सभी लोग कैसे हैं? Khushi ji good morning, Swadesh ji. Quarter means क्या होता है? क्वार्टर मींस एक चौथाई, क्वार्टर मींस एक चौथाई, हाफ मींस आधा, ठीक है। अमित जी एमबीबीएस की स्टडी हिंदी में होगी? हाँ बिल्कुल सर। टेलीकम्युनिकेशन बिल, हाँ जी इंपॉर्टेंट है, बहुत बढ़िया। अमित मिश्रा जी सर एनईपी हम लोग के लिए भी होनी चाहिए थी, होनी चाहिए थी, पर धीमे धीमे जब प्रोग्रेस हो तभी अच्छा, कोई बात नहीं। आ, आपके आने वाले जो छोटे भाई बहन हैं वो इसका फ़ायदा उठा लेंगे, और आगे आप जाएं तो हो सकता है कि आपके आ, जो भी मतलब बच्चे वगैरह होने वाले हैं वो भी फ़ायदा उठा लेंगे। चलिए, अंजलि जी ने कहा मेडिकल के वर्ड्स इंग्लिश में ही ईजी हो सकते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग इस पार्ट में आते हैं तो कुछ लोगों ने अपनी अपनी राय दी है, पर वो क्या है, वो एक टेक्निकल एनालिसिस है तो वो जीके में काम नहीं आएगा, इसलिए मैंने उसे कवर नहीं किया। पर आपने चूंकि कहा है तो मैं आपको बता दूं, कुछ जो वर्ड्स हैं, कुछ उसे कहते हैं एनाटॉमी, कुछ जो वर्ड्स हैं वो इंटैक्ट रखे जाएंगे ताकि यूनिवर्सली जो एप्लीकेबिलिटी है उन वर्ड्स की वो बनी रहे, जैसे इंजीनियरिंग के अंदर होता है, जैसा साइंस के अंदर होता है, ठीक है। और उसके अलावा यह भी कहा जा रहा है कि अगर अ, हिंदी को लाया जाए, इसके अगेंस्ट में एक आर्ग्यूमेंट है, अगर हिंदी के अंदर बुक्स लाई जाए तो वो बच्चे जो हिंदी के अंदर बुक्स पढ़ रहे हैं वो सिर्फ हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स के अंदर ही प्रैक्टिस कर पाएंगे। अगर वो इंग्लिश वाले में जाना चाहेंगे तो उनको वापस से लैंग्वेज बैरियर अल्टीमेटली देखना ही पड़ेगा। दूसरा आर्ग्यूमेंट ये आया है कि बुक तो आपने छाप दी हिंदी के अंदर, पर जो रेफरेंस बुक्स हैं वो आज भी इंग्लिश के अंदर है। मेडिकल साइंस की जो रेफरेंस बुक्स हैं वो आज भी इंग्लिश मीडियम के अंदर है। तो ये भी एक पॉइंट निकल के आया था, वैलिड पॉइंट है, दोनों तरफ से जो पॉइंट्स हैं वो वैलिड पॉइंट हैं। एक कहता है कि हाँ ठीक है, लैंग्वेज की वजह से, लैंग्वेज बैरियर की वजह से टैलेंट वेस्ट नहीं होना चाहिए। दूसरा कहता है अगर हम हिंदी में कर देंगे या रीजनल लैंग्वेजेस के अंदर कर देंगे मेडिकल जैसी बुक्स को, तो हम लोग काफी रेफरेंस बुक्स से दूर हो जाएंगे। इतनी सी बात है।
गुड मॉर्निंग तेजस जी, वो बुक्स हिंदी में नेशनल लेवल बेस्ड होगी या स्टेट होगी? नेशनल लेवल लॉन्च एमपी में हो रही है, पहले एमपी के कॉलेजेस में शुरुआत होगी, फिर उसके बाद में धीमे धीमे बढ़ सकती है, ठीक है। गुड मॉर्निंग श्रुति जी। CLAT में नोबेल प्राइज इंपॉर्टेंट है। आ, हाँ वैसे ठीक है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिसेंटली हो रहा होगा। बाकी क्या कहते हैं, अभी तक CLAT में नोबेल प्राइज को लेके ज़्यादा क्वेश्चंस आए नहीं हैं, ठीक है। सर आप ऐसा पढ़ाते हैं कि हमें लगता है कि हमारे घर के हैं और हम लोग आपसे रोज मिलते हैं। बिल्कुल हम लोग रोज मिलते हैं, यही कारण है कि मुझे भी आप लोगों से लगाव महसूस होता है। Sahil ji good morning, Kusum ji good morning. चलिए नीचे वाला देखते हैं, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है पर एक बार पढ़ लीजिए। करीब करीब 22,000 करोड़ रुपए, 22,000 करोड़ रुपीस गवर्नमेंट देने वाली है ऐसी पीएसयूज को, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स को, जो कि नेचुरल गैस प्रोवाइड करवाते हैं। अभी हो क्या रहा है ना कि 2020 से और 2022 के बीच में हम लोग देखें, 2020 से 2022 के बीच में अगर हम लोग देखें तो गैस के जो प्राइस है, गैस के जो प्राइस हैं वो 300% सर्ज कर गए हैं, मतलब 3 गुना हो गए हैं। पर डोमेस्टिक मार्केट में तो 3 गुना हुए नहीं। तो लॉस कौन ले रहा है? लॉस अपने ऊपर ले रहा है पीएसयू, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, ये ओएनजीसी वगैरह जितने भी हैं तो वो लोग ले रहे हैं। तो उनके लॉस को कवर करने के लिए 22,000 करोड़ रुपए का कॉर्पस गवर्नमेंट दे रही है। कौन दे रही है? गवर्नमेंट दे रही है, सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही है पीएसयूज जो कि नेचुरल गैस प्रोवाइड करवाते हैं। तो आपको नंबर याद रखना है 22,000 करोड़। अगर थोड़ा बहुत और याद रखना चाहें तो 2020 से 22 के बीच में गैस प्राइस का इन्फ्लेशन 300%, 3 गुना बढ़ गया है। अगर 2020 के अंदर 600 रुपए की गैस थी तो आज के टाइम में 1800 रुपए की पड़ रही है, पर डोमेस्टिक मार्केट में 1050 या फिर 1100 रुपए लिए जा रहे हैं। तो वो जो 1800 की गैस और 1050 या 1100 रुपए, करीब करीब 700 रुपए का जो घाटा है पर सिलेंडर, पर सिलेंडर जो घाटा है उसको कवर अप करने के लिए 22,000 करोड़ रुपए दिए जा रहे हैं गवर्नमेंट द्वारा पीएसयूज को। इतनी सी बात है और कुछ नहीं। कोई बात नहीं बच्चे, अभी एक ही आर्टिकल हम लोगों ने किया है। CLAT पेपर हिंदी क्यों नहीं होता? देखिए मुझसे अगर पर्सनली पूछा जाए ना तो CLAT का पेपर हिंदी किया नहीं जा सकता, जिस टाइप का पैटर्न है, सारे के सारे पैसेज बेस्ड हैं। जीके को छोड़ के, जीके को और मैथ्स को छोड़ के कोई भी पार्ट जो है वो हिंदी में ट्रांसलेट किया नहीं जा सकता है। लीगल को चाहे तो कर सकते हैं, पर लीगल के अंदर भी ना सेक्शंस वगैरह आते हैं और काफी सारे कॉन्सेप्ट हैं, कुछ मैगजिम्स हैं, कुछ वर्ड्स हैं ऐसे जो कि हिंदी में ट्रांसलेट कर पाना मुश्किल होगा और बच्चों के लिए हिंदी में समझ पाना और भी ज्यादा मुश्किल होगा। ट्रस्ट मी, अगर हिंदी में लॉ आ जाती है तो आपके लिए भी समझ पाना ज्यादा मुश्किल होगा। तो CLAT के अंदर थोड़ा सा देखा गया है कि मैं खुद भी इसके सपोर्ट में नहीं हूं। हाँ, अगर पैटर्न चेंज करते हैं, पुराना वाला पैटर्न रहता है जो 2019 तक पैटर्न था, तब हिंदी वाला, हिंदी और इंग्लिश बाइलिंगुअल पेपर लिया जा सकता था। क्रिटिकल रीजनिंग पूछ नहीं सकते, इंग्लिश पूछ नहीं सकते हिंदी में, ये दोनों नहीं पूछ सकते, सीधे सीधे चले गए 60-70 मार्क्स, है कि नहीं?
चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला हमारा आइडल, अ, आर्टिकल कहता है two idol stolen from Tamil Nadu 50 years ago trace to US. दो आइडल, आइडल मतलब मूर्तियां हैं, यहां पे दो मूर्तियां जो हमारी 50 साल पहले खो गई थी, असल में खोई नहीं थी, चुरा ली गई थी और चुराने के बाद में उसकी जगह उसके रिप्लिका रखे गए थे, उसकी कॉपी रखी गई थी और उसे चुरा के बेच दिया गया था इंटरनेशनल मार्केट के अंदर। अभी उसे ट्रेस कर लिया है जो आइडल विंग ऑफ सीआईडी है। आइडल विंग मतलब जो हमारे, अ, इंपॉर्टेंट जितने भी मूर्तियां हैं पुराने टाइम के, उनको खोजने के लिए सीआईडी की जो आइडियल विंग, आइडल विंग है उसने खोज निकाला है और ये कहा है कि यूएस के अंदर वो हमें मिली है। कौन-कौन सी मूर्ति है तो यहां पे लिखा गया है योग नरसिम्हा, पहली कौन सी योग नरसिम्हा, और दूसरी तो नाम आसान हो जाएगा गणेशा। ये दोनों ना वेणुगोपाल स्वामी के मंदिर से बिलोंग करती थी, ये वेणुगोपाल स्वामी के मंदिर से बिलोंग करती थी और जो कि तिरुवरूर डिस्ट्रिक्ट के अलाथुर में था। ये इतनी इंपॉर्टेंट, अ, न्यूज, अ, जो भी है हमारे पास में जीके आ गया है। ये मिली कहां पे है? Nelson Atkins museum of art. कहां मिली है? Nelson Atkins museum of arts. Nelson Atkins museum of arts ये है कहां पे? मिसूरी में है, यूएसए, कैंसस सिटी मिसूरी। कहां पे है? कैंसस, यूएस। क्लियर है, आसान। इसके अलावा यह भी बताया गया कि 2017 के अंदर कंप्लेंट फाइल की गई थी और तीन मूर्तियों के बारे में और भी बात यहां पे की गई है। तीन मूर्ति कौन-कौन सी है यहां पे देखिए, लॉर्ड विष्णु की, भूदेवी की और श्रीदेवी की, इन तीनों की मूर्ति भी है। ये हालांकि रखी गई है, इन्हें वापस से, अ, जहां पे ये पहले से थे वहां पे ले जाके इनकी प्राण प्रतिष्ठा कर दी जाएगी। तो ये वाली जो न्यूज़ है इसको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं मान सकते हैं। क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा पांच क्वेश्चन टाइप का कुछ पैसेज इस पे बन नहीं सकता है। पर अगर छोटे-छोटे पैसेज बनाना चाहें या एक दो क्वेश्चन पूछना चाहें तो कुछ टाइम पहले हमारे, अ, एक और आइडल जो है वो मिली थी, तो उसके हिसाब से बाकी मुझे पर्सनली नहीं लगता है कि बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन हो सकता है। फिर भी आप लिख के रखें, याद आपको आ ही जाएगा। नाम बहुत आसान है, एक गणेशा की मूर-, मूर्ति है और एक योग नरसिम्हा की मूर्ति है। ठीक है। BTS ji good morning, Shivangi ji good morning. International court में केस फाइल हुआ था? नहीं नहीं, इन सब में इंटरनेशनल कोर्ट में केस फाइल नहीं होता है सर। कभी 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 सीएनएलयू में आया करो, अब, आ, हम आपसे मिलेंगे। सीएनएलयू बहुत दूर पड़ जाएगा, अभी मैं जोधपुर में हूँ, सीएनएलयू पटना में है, कभी जाऊंगा तो जरूर बिल्कुल मैं अनाउंस करके जाऊंगा, ठीक है। और ऑब्वियस ही बात है, अपने आसपास वाले लोगों को पहले जाने से पहले बात बात करके अनाउंस करके ही जाऊंगा। चलिए हाँ जी इंदर जी बिल्कुल सही, आपसे क्वेश्चन भी पूछेंगे आज इस पे। नेक्स्ट देखिए, ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसके ऊपर स्टार मार्क कर रहा हूं, ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। इसका नाम है स्लेंडर लॉरिस। ये जो जंतु है यहां पे इसका नाम है स्लेंडर लॉरिस। अब इस आर्टिकल पे आने से पहले ना दो चार कुछ चीजें बता देता हूं। ये स्लेंडर लॉरिस जो है ना, इसको पूर्वज माना जाता है मंकी का, पर ये मंकी वाली प्रजाति के अंदर आता नहीं है। ये कौन है? ये एंसेस्टर माना जाता है, एंसेस्टर्स टू मंकीज, एंसेस्टर माना जाता है। प्लस ये कीट पतंगे भी खाता है, मतलब ये मांस तो नहीं कह सकते हैं, कीट पतंग, पतंगे भी खाता है, जो छोटे छोटे केचुए होते हैं वो भी खाता है और फल भी खाता है। तो इसका मतलब नॉन वेजिटेरियन भी है और वेजिटेरियन भी है। तो यहां पे इसके अंदर ये, ये एक और चीज है। और स्लेंडर लॉरिस होते कितने टाइप के हैं? या तो रेड होते हैं, या तो रेड स्लेंडर लॉरिस होते हैं, या फिर ग्रे स्लेंडर लॉरिस होते हैं। पाए कहां पे जाते हैं? मेनली इंडिया, इंडिया और श्रीलंका के अंदर पाए जाते हैं। इनकी कुछ प्रजातियां, स्लेंडर लॉरिस नहीं पर लॉरिस की ही कुछ प्रजातियां जो हैं वो जकार्ता, जकार्ता, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया या फिर अफ्रीका के कुछ जंगलों में भी पाए जाते हैं। अफ्रीका के कुछ जंगलों में भी पाए जाते हैं। पहले इन्हें लेमूर माना जाता था, देखने में लेमूर जैसे लगते हैं, पहले इन्हें लेमूर माना जाता था, पर अब क्या है कि इसको अलग ही मान लिया। क्यों? पतले पतले पैर होते हैं बहुत एकदम, आप देख रहे हो स्लेंडर का मतलब ही होता है पतला, स्लेंडर का ना मतलब ही होता है पतला, तो इसके पतले पतले पैर हैं और मैक्सिमम टाइम ये रहता है ट्रीज के ऊपर, मैक्सिमम टाइम ये स्पेंड करते हैं ट्रीज पे, मैक्सिमम टाइम ये स्पेंड करते हैं ट्रीज के ऊपर। पर अब ये लुप्त हो रहा है। लुप्त होने का कारण क्या है? जो लोकलाइट्स हैं वहां पे, जो साउदर्न इंडिया के अंदर जहां पे ये पाए जाते हैं, जंगल के अंदर जो ट्राइब्स हैं या लोकलाइट्स हैं, वो मानते हैं कि इसके अंदर मैजिकल पावर है। हालांकि इसके अंदर होती है या नहीं होती, और मैजिक होता भी है नहीं होता, ये बहुत कंट्रोवर्शियल है, पर ये लोग मानते हैं कि मैजिकल पावर है। ये क्या है इसके अंदर? मैजिकल पावर है, या फिर कई बार ये भी मानते हैं कि इसके अंदर मेडिसिनल प्रॉपर्टीज हैं, तो इसकी स्मगलिंग बहुत होती है, तस्करी बहुत होती है, तो इनकी जनसंख्या जो है वो धीमे धीमे कम होती जा रही है, इनकी जनसंख्या धीमे धीमे कम होती जा रही है। अब तमिलनाडु सरकार ने उठाया जिम्मा और कहा कि हम स्लेंडर लॉरिस के लिए क्या करेंगे, एक सेंचुरी ही घोषित कर देंगे। अब आपको यह आर्टिकल अच्छे से समझ में आएगा। क्या कह रहा है, तमिलनाडु फर्स्ट हो गया है कंट्री के अंदर जो कि नोटिफाई करता है स्लेंडर लॉरिस के लिए एक ग्यारह हजार, कितना, ग्यारह हजार आठ सौ छह हेक्टेयर का एरिया सेंचुरी के अंदर। कितना, ग्यारह हजार आठ सौ छह हेक्टेयर का एरिया है। और उसके बाद में ये इसको बताया गया कि ये क्या है, नॉक्टर्नल, नॉक्टर्नल मैमल है, यहां पे लिखा हुआ है, ठीक है, एक तरह से मैमल है। अब बंदर की प्रजाति है, मतलब बंदर का भी पूर्वज है, तो ऑब्वियस सी बात है ये क्या होगा, ये होगा हमारा मैमल। अब ये है कहां पे, हैबिचुएट कहां किया जाएगा, तो ये यहां पे देखिए करूर और डिंडीगुल, कहां कहां पे, करूर और डिंडीगुल जो कि तमिलनाडु के अंदर है, वहां पे इसे सेंचुरी को लगाया जाएगा। चलिए, हैबिटेट इंप्रूवमेंट में बहुत काम कर रहा है तमिलनाडु, तो इसको आप लोग अच्छे से करिए। सर ब्लैक मैजिक 2013, didn't get you sir. ये एवरग्रीन फॉरेस्ट में रहना पसंद करते हैं। हाँ जी, हरे भरे जो फॉरेस्ट हैं जो कि सी लेवल से करीब करीब साढ़े तीन सौ से चार सौ मीटर के ऊंचाई पे रहते हैं, वहां पे ये रहना पसंद करते हैं। कोमल जी गुड मॉर्निंग। श्रीलंका ठीक है। चलिए, करूर और डिंडीगुल और बताइए। और बाकी वहां पे लास्ट में इंफॉर्मेशन दी गई है, बड़ी आधी अधूरी सी इंफॉर्मेशन है, उसको अभी के लिए छोड़ दीजिए, हमने काफी बार उन्हें अलग-अलग आर्टिकल्स के अंदर देख रखा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अगला आर्टिकल हमारा क्या कह रहा है। ये न्यूज ना अपने आप में न्यूज नहीं है, पर जो बड़ी न्यूज आने वाली है उसके लिए न्यूज है। समझ में आया? इस न्यूज के अंदर कुछ नया नहीं दिया गया। हमने सब देखा कि जो पिटिशनर हैं वो ये कह रहे हैं कि फंडामेंटल राइट्स को वायलेट किया गया गर्ल्स की, क्योंकि वो हिजाब पहनना चाहती थी। सामने वाले कह रहे हैं कि यूनानिमिटी होनी चाहिए, यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए। ये सारी चीजें, ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो हमने देख ली है जब ये इसके ऊपर डेली डेली एक आर्टिकल आते थे। आज इसकी इनफैक्ट अभी क्या टाइम हो रहा है, आज से नौ मिनट, अभी से नौ मिनट बाद में इसकी वर्डिक्ट, और कोई बाद में अगर देखता है तो उस तब तक तो ठीक है। साढ़े दस बजे सुप्रीम कोर्ट बैठेगी और हिजाब वर्डिक्ट के ऊपर प्रोनाउंस करेगी अपने जजमेंट को। तो इन सबको आप नहीं भी पढ़े तो चलेगा, कल वाले पेपर में भर भर के अच्छे से आएगा, अच्छे से आएगा कि आखिर वर्डिक्ट के अंदर आया क्या। तो आज तैयार रहें, जैसे ही ये क्लास खत्म होती है हो सकता है आपको पता पड़ जाए, न्यूज फ्लैश करने लग जाए, आपके मोबाइल के अंदर जो ऐप्स हैं वो फ्लैश करने लग जाए इस न्यूज को कि क्या जजमेंट आया है, ठीक है।
I am waiting for this judgement eagerly, me too, मैं भी, uh, मैं तो इसलिए ज़्यादा वेट कर रहा हूँ क्योंकि एग्जामिनेशन पॉइंट से इंपॉर्टेंट है और बच्चों को बताना है। और दूसरी चीज़, बहुत कम ऐसे लैंडमार्क जजमेंट होते हैं जो फार फेचेड, अ, रिजल्ट रखते हैं, मतलब बहुत दूर तक उसका इंपैक्ट होने वाला होता है। तो ये वैसा ही एक जजमेंट है, यहाँ पे हम लोग देखेंगे, ठीक है। चलिए इस, इसको अभी हम लोग नहीं करेंगे, ये हो जाएगा कल वाले में पूरा बहुत अच्छे से आएगा। नेक्स्ट देखिए, railways to operate Vande Bharat freight trains. Freight trains क्या होती है? मालगाड़ी। फ्रेट ट्रेन्स क्या होती है? मालगाड़ी। तीन अभी तक हम लोगों ने नॉर्मल ट्रेन्स जो कि रेलगाड़ी होती है वो लॉन्च की है वंदे भारत के लिए। जो लेटेस्ट है वो मुंबई से अहमदाबाद है, अभी हम लोगों ने बहुत बार देख लिया है। तीन वंदे भारत एक्सप्रेस हमने लॉन्च की है। ये थोड़ी फास्ट होती है, वंदे भारत क्या होती है? थोड़ी फास्ट होती है, तो इसलिए अब ट्रांसपोर्टेशन जो है वो ज्यादा अच्छे से हो जाएगा। अब यहां पे ना क्वालिटीज बताई गई हैं वंदे भारत की। वंदे भारत जो फ्रेट ट्रेन्स रहेगी उसकी क्वालिटीज बताई गई है। सबसे पहले क्या, 160 किलोमीटर, 160 किलोमीटर पर आवर पे ये दौड़ेगी, तो इसका मतलब फास्ट है। 160 बहुत बहुत फास्ट होता है, ठीक है। 1800 mm का वाइड रैक्स होंगे इसके अंदर और ऑटोमेटिक स्लाइडिंग डोर्स भी होंगे। डोर मतलब ऐसा नहीं कि कुंडी खोली और खींचा, स्लाइडिंग डोर्स होंगे और वो भी ऑटोमेटिक, है ना। तो हंड्रेड एट, अ, एटीन हंड्रेड एम एम की रैक्स और उसके अलावा ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक स्लाइडिंग डोर्स। बताइए भाई, फ्रेट ट्रेन है, मालगाड़ी इतनी अच्छी होगी, सोचिए। फिर उसके बाद में इसके अंदर doors would have provision to load reefer container for temperature sensitive cargo. Temperature sensitive मतलब आइसक्रीम मुझे लेके जानी है या फिर मुझे फल सब्जी लेके जानी है जो कि टेम्परेचर सेंसिटिव है, तो टेम्परेचर सेंसिटिव कार्गो को भी ये कैरी कर सकती है। रोलर फ्लोर सिस्टम होगा, मतलब उठा के ले जाने वाला सिस्टम नहीं होगा, रोल करके धक्का करके ले जा सकते हैं। लॉकिंग फैसिलिटी रहेगी, लॉकिंग फैसिलिटी रहेगी, ठीक है। और उसके बाद में पेलोड जो है 264 टन तक का, 264 टन्स तक का पेलोड ले सकता है, पेलोड जो है वो ले सकता है। बहुत बढ़िया, जल्दी ही इसको लाएंगे। और ये बन कहां पे रहा है? Integral coach factory Chennai. कहां बन रहा है? चेन्नई की इंटीग्रल कोच फैक्ट्री। कहां बन रहा है? चेन्नई की इंटीग्रल कोच फैक्ट्री। ये सारी चीजें हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, मजेदार है एकदम, और ये हमें पता भी होना चाहिए। इंडिया के अंदर पहली बार कोई इतनी फास्ट फ्रेट ट्रेन आ रही है, मालगाड़ी आ रही है, तो हमें पता भी होना चाहिए। चलिए, फोर्थ वंदे भारत, वंदे मातरम नहीं बच्चे, वंदे भारत, ठीक है। Vande Bharat train was, uh, is launching today in, uh, Chandigarh, अभी होगी ना या फिर इज गोइंग टू लॉन्च। चलिए ब्लैक मैजिक पे, हाँ पैसेज था, चलिए ठीक है, मुझे लगा कोई न्यूज़ होगी तो मैं उसे रिकॉल नहीं कर पा रहा था। बाकी ब्लैक मैजिक से रिलेटेड या फिर, अ, ह्यूमन सेक्रीफाइस से रिलेटेड अभी सीबीआई प्रोब चल रही है, क्रिमिनल न्यूज़ है इसलिए उसे हम लोग कवर नहीं कर रहे हैं। सर एनईपी इंडिया में लागू होगी या ओनली स्टेट्स में? ऑल ओवर इंडिया होगी धीमे धीमे स्टेट बेसिस पे, क्योंकि एजुकेशन जो है स्टेट और सेंटर दोनों का सब्जेक्ट है। चलिए ठीक है, नेक्स्ट देखिए अगला आर्टिकल क्या कहता है। Were objectives of demonetisation, demonetisation achieved, Supreme Court bench asked centre and RBI. हुआ क्या था ना कि यहां पे कहा जा रहा है 1946 और 1978 में पहले भी डीमोनेटाइजेशन हुआ था। क्या हुआ था? डीमोनेटाइजेशन हुआ था, पर यह डीमोनेटाइजेशन जो है ये पार्लियामेंट की अफर्मेशन के बाद में एक एक्ट के थ्रू हुआ था। किसके थ्रू हुआ था? Through an act. पर अगर हम लोग बात करें रिसेंट वाले, 2016 में हुआ था ना, रिसेंट वाले हमारे इसके, अ, डीमोनेटाइजेशन की 2006 वाला जो डीमोनेटाइजेशन है ये नोटिफिकेशन से हुआ था। किससे हुआ था? नोटिफिकेशन से हुआ होगा। आप लोगों को याद होगा रात को 9 बजे, रात को 9 बजे टीवी चैनल्स पे पीएम आते हैं। पीएम आने के बाद में एक बड़ी अनाउंसमेंट करते हैं कि 500 और 1000 के जो करेंसी नोट्स हैं, जो करेंसी नोट्स हैं वो आज रात 12 बजे से इफेक्टिव नहीं रहेंगे, किसी काम के नहीं रहेंगे। इसकी जगह जल्दी ही, इसकी जगह जल्दी ही 2000 के और 500 के नोट्स आएंगे। और उसके बाद में काफी सारी गाइडलाइंस जो है 48 घंटे में 10 गाइडलाइंस से ज्यादा वो आ गई थी 2016, 8 नवंबर 2016, हाँ सॉरी 2006 लिख दिया है, 2016, सॉरी सॉरी 2016, ठीक है। और एक कोटक का एक कार्ड भी है 811, अगर आपको नहीं 8 नवंबर याद रहता है तो कोटक का एक कार्ड है 811, 8 मतलब डेट, 11 मतलब नवंबर, 8 नवंबर कोटक 811, उस कार्ड से मुझे याद रहता है, मेरे पास वही कार्ड है तो मुझे ये डेट उससे याद रहती है, 8/11/2016। बहुत बढ़िया। डीमोनेटाइजेशन का मतलब ये होता है कि आपके पास में जो करेंसी नोट्स हैं वो क्या है, एक लीगल टेंडर है। लीगल टेंडर उनसे विड्रॉ कर लिया जाता है। आप करेंसी नोट को दीजिए, देखिएगा ना तो उस पर लिखा रहता है मैं धारक को अगर दस रुपए का नोट है तो दस रुपए अदा करने का वचन देता हूं और आरबीआई गवर्नर उसके नीचे साइन करता है। आरबीआई गवर्नर ने साइन किया, इसका मतलब उस नोट की अपने आप में कोई वैल्यू नहीं है। उस नोट की वैल्यू कहां से आ रही है? आरबीआई गवर्नर ने साइन करके दिया है, भारत का इतना बड़ा आदमी है वो साइन करके दे रहा है। अब मैं ये नोटिफाई करता हूं कि आज के बाद में जो 500 और 1000 के नोटों पर मैंने टेंडर दिया था ना, जो मैंने लीगल टेंडर दिया था, उसे विड्रॉ करता हूं। तो फिर ऐसे केस में क्या हो जाएगा, ऐसे केस के अंदर वो 500 और 1000 के नोट जो है वो खराब हो जाएंगे, बेकार हो जाएंगे। बेकार मतलब ऐसा नहीं कि आपके पैसे गए, आप बैंक में जाके चेंज करवा सकते थे, वो यहां पे बताया गया था। तो वो दिक्कत बहुत आ रही थी। तो सबसे पहले यहां पे ये पूछा गया, सबसे पहले तो ये पूछा गया कि अब 2016 से 2022 6 साल हो चुके हैं और डीमोनेटाइजेशन के बारे में अब कोई पूछता भी नहीं है, ठीक है, डीमोनेटाइजेशन के बारे में कोई पूछता भी नहीं है, तो क्या अब ये क्वेश्चन उठाना जरूरी है? तो सामने जो रेस्पोंडेंट थे, पिटिशनर से ये पूछा तो उन्होंने बताया कि हाँ जरूरी है। क्यों जरूरी है? कारण ये है कि डीमोनेटाइजेशन तो एक बार हो गया और उसके इफेक्ट्स भी हैं वो धीमे धीमे नॉर्मलाइज हो गए हैं, पर फ्यूचर में ऐसा ना हो। जैसे यहां पे हमने देखा कि 1946 और 1978 में डीमोनेटाइजेशन एक्ट के थ्रू आया था, पर यहां तो एक नोटिफिकेशन के थ्रू आ गया। इतनी बड़ी चीज, 16 लाख करोड़ रुपए की करेंसी आपने एक नोटिफिकेशन से हटवा दी, बेकार कर दिया उन पैसों को। इसके लिए कोई यहां पे चर्चा होनी चाहिए, कोई डिबेट होनी चाहिए, यहां पे लोगों को इन्वॉल्व किया जाना चाहिए। आपका एक नोटिफिकेशन और उससे आपने इतना बड़ा कर दिया, इसको क्या कहते हैं, क्वेश्चन पूछना जरूरी है। तो सुप्रीम कोर्ट भी कहता है कि हाँ ठीक है। सुप्रीम कोर्ट बेंच ने सेंटर और आरबीआई से कहा है, क्या कहा है, क्या ऑब्जेक्टिव जो थे डीमोनेटाइजेशन के वो अचीव हुए? क्या ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव अब यहां पे कौन कौन से हैं? ऑब्जेक्टिव मतलब टेरर फाइनेंसिंग। टेरर फाइनेंसिंग, जो टेररिस्ट थे उनके पास में पैसा आ गया था, टेररिस्ट के पास में पैसा रोक देंगे, हम क्या करेंगे, हम करेंसी चेंज कर देंगे। करेंसी चेंज कर देंगे तो क्या होगा, उनके पास जो पैसा रखा हुआ है वो पैसा बेकार हो जाएगा। उनके पास रखा हुआ पैसा अगर बेकार हो जाएगा तो वो हमारे पास आएंगे करेंसी को चेंज करवाने, पर वो आएंगे नहीं, क्योंकि टेरर फाइनेंसिंग में जो पैसा है वो ब्लैक मनी का है। दूसरा यहां पे मुद्दा आता है ब्लैक मनी का। ब्लैक मनी मतलब अगर किसी के पास में ब्लैक मनी है तो वो कोर्ट के पास, सॉरी बैंक के पास जा नहीं सकता कि मेरा पैसा बदल दो, क्योंकि वो तो कैलकुलेट हो रहा है, वो तो वहां पे अकाउंट्स में जा रहा है कि हाँ इस आदमी ने इतना रुपया चेंज करवाया, तो वो वाला सफल हुआ क्या। तीसरी चीज यहां पे बताई गई जो फेक करेंसी वाला इशू है, तो फेक करेंसी वाले इशू में यह कहा जा रहा है कि फेक करेंसी ना बहुत ही कम, कितना, point zero zero two seven percent ही टोटल करेंसी के अंदर से फेक करेंसी निकल के आई। अब इसके काउंटर में क्या आर्ग्यूमेंट दिया जा रहा है, इस फेक करेंसी के काउंटर में यह आर्ग्यूमेंट दिया जा रहा है, ये कह रहे हैं कि देखो भैया जिसके पास में फेक करेंसी होगी वो लेके थोड़ी आएगा बैंक के पास में कि मेरी फेक करेंसी चेंज कर दो, वो तो फेंक देगा। अगर डीमोनेटाइजेशन नहीं होता तो फेक करेंसी यूज में आ जाती, पर यूज में तो आई नहीं वहां पे। तो ऐसे करते हुए काफी सारे यहां पे मुद्दे हैं, वो देखा जाएगा। ये भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है, ये भी क्या है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है। चूंकि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है इसलिए मुद्दा क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये भी जल्दी से डिसाइड हो जाए और आपके CLAT के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं बच्चे क्या कह रहे हैं। सर रिसेंट जजमेंट के लिए न्यूज़पेपर काफी है क्या? मैं ये नहीं कहूंगा 100% सही है, वहां से आप रेफरेंस ले सकते हैं और उसके अलावा अगर आप अलग से पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। मोर और लेस काफी है, मोर और लेस काफी है। ठीक है Sameer ji, hello, I am new here, welcome to the class. अगर ये आपकी पहली क्लास है तब तो बहुत अच्छा, आप डेली जुड़िए, आपको डेली द हिंदू के न्यूज़पेपर में से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स और प्लस कुछ क्वेश्चंस जो कि पेपर के अंदर कवर हम लोग नहीं करते वो भी देखने को मिलता है। ठीक है, हाँ जी, ब्लैक मनी निकाला गया और आउट ऑफ इंडिया से भी आया, बहुत सारी चीज हुई थी, टेरर फंडिंग, बहुत बढ़िया। 2 नोट्स ऑफ 500, 10 तक रह सकते हैं। अ, कुसुम जी, 10 नोट तक आपके पास रह सकते हैं, 10 से ऊपर होगा तो जेल जाना पड़ेगा। ठीक है, I think you should watch live law channel. चलिए, send me thanks, okay okay. चलिए अगला हमारा आर्टिकल क्या कहता है, no more indictment under section 66A of IT act supreme court. हुआ क्या था ना, 2015 की हम लोग बात करते हैं। 2015 के अंदर एक लड़की थी, लॉ स्टूडेंट थी, क्या थी, लॉ स्टूडेंट, लॉयर भी नहीं थी, श्रेया, अब लॉयर है, श्रेया सिंघल। क्या नाम था, श्रेया सिंघल। तो श्रेया सिंघल ने एक केस किया, क्या किया, एक केस किया। ये कहती है जो आईटी एक्ट है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट है, इसका सेक्शन 66A, इसका सेक्शन 66A जो है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। ये क्या है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। अनकॉन्स्टिट्यूशनल कैसे है भाई, कोर्ट ने पूछा। तो ये कहती हैं आर्टिकल, आर्टिकल 19(1A के अंदर हमें मिली है freedom of, freedom of speech, freedom of speech and expression. क्या मिली है हमें, मिली है freedom of speech and expression. पर अगर हम लोग बात करते हैं आर्टिकल 66 की, तो ये जो है वो freedom of speech and expression के अगेंस्ट है। चूंकि आर्टिकल, अ, सेक्शन 66A फंडामेंटल राइट के वायलेशन में है, फंडामेंटल राइट के वायलेशन में है, तो इसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करवा देना चाहिए। तो कोर्ट देखती है, एग्जामिन करती है, केस चलता है, कोर्ट भी बोलती है हाँ सेक्शन 66 ए जो है ये पर, पर्सनल लिबर्टी को प्लस आपके freedom of speech and expression को वायलेट करता है, इसलिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट से 66 ए को हटा दिया गया। पर कोर्ट क्या कह रही है यहां पे? कोर्ट ये कह रही है पुलिस को जो पावर मिली थी, पुलिस को जो पावर मिली थी सेक्शन 66 ए के अंदर कि अगर कोई अभद्र व्यवहार करता है या फिर किसी को उकसाता है या फिर कोई ऐसी चीज कहता है जो कि ठीक नहीं है, तो उस चीजों के लिए क्या हो सकता है, पुलिस पकड़ सकती है। तो पुलिस आज भी पकड़ लेती है, इंटरनेट पे कोई भी कुछ भी लिखता है, पुलिस को अच्छा नहीं लगा या बड़े किसी आदमी को अच्छा नहीं लगा तो पुलिस को भेज के पकड़वा देते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट यहां पे कहती है, क्या कहती है, 66 ए के अंदर लोगों को पकड़ना बंद करो। 66 ए को हमने बहुत पहले ही 2015 के अंदर ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया है, इसलिए अब 66 ए के अंदर लोगों को पकड़ के जेल में लाना और उन्हें टॉर्चर करना बंद करो, यही सारी चीज यहां पे कही गई है। इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि ये केस सुन रहे थे, ये कहा किसने है, चीफ जस्टिस यूयू ललित साहब ने। अभी के लिए चीफ जस्टिस जो हैं वो यूयू ललित साहब हैं, उदय उमेश ललित साहब। इन्होंने सारे director general, DG of police सारे स्टेट के, उसके अलावा जो यूनियन टेरिटरीज के अंदर और प्लस जो सेक्रेटरीज हैं उन सभी लोगों को कहा है कि अपने सारे पुलिस ऑफिसर्स को बताओ, अपने सारे एग्जीक्यूटिव्स को बताओ जाके कि 66 ए जो है वो हटा दिया जा चुका है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो चुका है, उसके अंदर आप किसी को पकड़ना बंद करो। पर लास्ट में एक और चीज कही है, लास्ट में एक और चीज कही है, क्या कहा गया कि अगर सिर्फ 66 ए लगाए तो मत पकड़ना, पर 66 ए के साथ में, 66 ए के साथ में अदर ऑफेंसेस हैं, अदर ऑफेंसेस हैं, तो 66 ए के अंदर मत पकड़ना, पर अदर ऑफेंसेस के अंदर अभी भी उसे ट्राई किया जा सकता है, अभी भी उसे जेल में लाया जा सकता है। तो ये बात यहां पे इस सेक्शन, इस आर्टिकल के अंदर कही गई है, पढ़िएगा, बहुत मजेदार है। और श्रेया सिंघल जो है, इनके नाम को मैं वापस लेना चाहूंगा कि एक लॉ स्टूडेंट होते हुए इन्होंने इतना लैंडमार्क जजमेंट दिलवाया है, तो आप भी बहुत छोटे नहीं हैं, अगले साल तक आप भी लॉ स्टूडेंट हो जाएंगे। थोड़ा सा, थोड़ा सा अपने आप के ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए, बहुत कुछ आप भी बदल सकते हैं। ठीक है, चलिए IT act, information technology act, ठीक है, ओके।
चलिए नेक्स्ट देखिए, centre stand sought on places of worship act. Centre का स्टैंड पूछा गया कि भाई आपका क्या कहना है। हुआ क्या, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के अंदर यह कहा गया, मैं बता देता हूं प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट में क्या कहा। प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के अंदर यह कहा गया कि फिफ्टींथ अगस्त 1947 को जो प्लेस ऑफ वर्शिप, जो प्लेस ऑफ वर्शिप जिस स्थिति में है वैसी ही रहेगी, ठीक है। तो इसका स्टेटस को जो है, स्टेटस को मेंटेन किया जाएगा। क्या किया जाएगा? मेंटेन किया जाएगा। इसके अंदर एक एक्सेप्शन दिया गया। क्या दिया गया? इसके अंदर एक एक्सेप्शन दिया गया, राम, राम जन्मभूमि केस, राम जन्मभूमि केस, ये एक एक्सेप्शन यहां पे दिया गया था, अदरवाइज कोई भी एक्सेप्शन नहीं दिया गया। अब देखिए ये वाला इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है, क्योंकि ज्ञानवापी मॉस्क वाला जो केस है जो कि वाराणसी में है वो फिर से उठ के आ रहा है। प्लस इसके अलावा कुतुब मीनार जो है, कुतुब, या फिर इसको कुछ लोग ऐसे भी लिखते हैं कुतुब मीनार, इसके अंदर भी कहा गया है कि यहां पे भी आर्कियोलॉजिकल सर्वे करवाया जाए। इसके अंदर जो कि दिल्ली के अंदर है, इन्हें भी कहा जा रहा है कि इन्हें खोदो। इसके अलावा ताजमहल से रिलेटेड कंट्रोवर्सी भी आई थी बीच में, पर उसे रिजेक्ट कर दिया गया। ताजमहल को कहा जाता है, कुछ लोग क्लेम करते हैं कि इसका नाम तेजो महालय है जो कि आगरा में है। अब ये सारी जो जगह है, राम जन्मभूमि वाला केस तो जो है ये हमने डिसाइड कर लिया, ये तो हो गया, ठीक है। रामलला विराजमान वाला जो केस था ये तो हमने डिसाइड कर दिया। अब अगर हम लोग प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को मानते हैं, जिसके अंदर ये कहा गया कि 15 अगस्त के बाद में प्लेसेस ऑफ वर्शिप जो है उनका स्टेटस को मेंटेन किया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी प्लेस को मॉस्क माना गया था 15 अगस्त 1947 को, तो उसे मॉस्क ही माना जाएगा। अगर किसी प्लेस को टेम्पल माना गया है तो उसे टेम्पल ही माना जाएगा। अगर किसी प्लेस को दरगाह माना गया है, अगर किसी प्लेस को पीठ माना गया है, तो वो सारे के सारे वैसे ही रहेंगे जैसे थे, उसके अंदर कोई भी चेंज, चेंज नहीं होगा। इसलिए अब सेंटर से पूछा जा रहा है, सेंटर से पूछा जा रहा है कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के ऊपर सेंटर का क्या स्टैंड है, क्या वो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को मानता है। अब देखिए यहां पे इसका जवाब देते हुए क्या कहा गया, इसके जवाब देते हुए कहा गया कि सिर्फ इसलिए ये एक एक्ट आ गया है इसलिए, और वो एक्ट जो है कहीं पे साइट हो चुका है, पहले कहीं पे साइट हो चुका है, उसका साइटेशन दिया जा चुका है, इसलिए, इसलिए उसको वापस से हम लोग नहीं देख सकते हैं, वापस से उसके जजमेंट को नहीं देख सकते हैं, रिव्यू कर सकते हैं, ऐसा तो है नहीं। तो हम लोग प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को भी देखेंगे, ठीक है। चलिए, places of worship means, places of worship, uh, worship मतलब, uh, हिंदुओं के लिए मंदिर होते हैं, मुस्लिम्स के लिए, uh, मस्जिद होती है, क्रिश्चियंस चर्च के अंदर जाते हैं। तो जो अपने अपने धर्म के हिसाब से पूजा स्थल जो होते हैं उन्हीं को प्लेसेस ऑफ वर्शिप कहा जाता है। सलमान भाई के यूट्यूब चैनल का नाम क्या है? मुझे आइडिया नहीं है बच्चे। अब सलमान खान अच्छे एक्टर हैं, काफ़ी मतलब पॉपुलर हैं, पर मुझे काफ़ी टाइम से उनकी मूवीज़ देखने का मौका नहीं मिला और उनके कोई वीडियोस वगैरह देखने का भी मौका नहीं मिला। राम मंदिर केस इन्वॉल्व है क्या? विकास जी, राम मंदिर केस को ना एक्सेप्शन दिया गया था, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के अंदर एक्सेप्शन दिया गया था राम जन्मभूमि केस को। बाकी सारे, अ, जितने भी प्लेसेस ऑफ वर्शिप हैं वहां पे प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट लागू होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। अगला आर्टिकल हमारा क्या कह रहा है? Cooperative act amendments clear. Cooperative act के जो अमेंडमेंट हैं उन्हें क्लियर किया जा चुका है। क्या है यहां पे अमेंडमेंट? जो multi state cooperative societies amendment bill 2022 है। क्या है? Multi state cooperative societies amendment bill 2022, इसे अनकॉपरेट किया गया है। और नाइन्टी सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो हुआ था, संतानवे नंबर का संशोधन हुआ था संविधान का, उसे इफेक्ट में लाया गया है और प्रोटेक्ट किया जाएगा। अब प्रोटेक्शन मिलेगा to cooperative societies and made the right form cooperative societies a fundamental right. Article 19 के अंदर ना एक आपको एसोसिएशन या फिर यूनियन फॉर्म करने की, एसोसिएशन, एसोसिएशन या फिर यूनियन फॉर्म करने का राइट है, यूनियन फॉर्म करने का राइट है। तो अब यहां पे आर्टिकल 19 के अंदर अगर एसोसिएशन या फिर यूनियन अगर फॉर्म करते हैं हम लोग, तो फिर इसके अंदर कोऑपरेटिव सोसाइटीज भी आना चाहिए, कोऑपरेटिव सोसाइटीज। और ये जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं ये इंटर स्टेट भी हो सकती है। इंटर स्टेट जो अगर दो या दो से ज्यादा स्टेट्स के बीच में अगर कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी बन रही है तो इसे इंटर स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी भी कहा जाएगा। तो इंटर स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है इसे बनाना अब आपका फंडामेंटल राइट हो गया है। क्या हो गया है? फंडामेंटल राइट हो गया है। यहां पे कोई कंट्रोवर्सी या कोई डिस्प्यूट नहीं था, नॉर्मल सिंपल सा अमेंडमेंट क्लियर किया गया है। इसको भी देख लीजिए, ये भी एक तरह से इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि फंडामेंटल राइट से रिलेटेड है और कॉन्स्टी से आपके क्वेश्चंस आते हैं, कॉन्स्टी से आपके क्वेश्चंस CLAT के अंदर आते हैं। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, बहुत बढ़िया, एकदम सही। आप टेलीग्राम पर मैसेज कर दें, अमन जी मुझे भी मिल सकता है क्या नोट्स, प्लीज दे दो Aman sir, thank you. Shruti ji, हाँ चलिए बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला हमारा आर्टिकल क्या कह रहा है, Navy's MiG 29 K crashes off Goa, pilot ejects to safely. ये मतलब है थोड़ा दुख देने वाली न्यूज तो है, पर मतलब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत ज्यादा मतलब इसको फॉलो करते रहिए। मिग 29 थोड़ा क्रैश करता है, ठीक है। अब यहां पे देखिए हुआ क्या ना, एक है हमारा आईएनएस विक्रमादित्य, विक्रमादित्य, यहां पे रूटीन एक्सरसाइज वगैरह हो रही थी, तो एक क्या कहते हैं आई मिग 29, मिग 29 के ये लेके उड़ा एक पायलट, और जब वापस लौट के ये उड़ा और वापस लौट के जब आ रहा था तो उस टाइम में कुछ माल फंक्शन हुआ, और फिर उसके बाद में मिग 29 के है वो क्रैश कर गया। पर इस बार खुशी की बात यह है कि पायलट जो है, पायलट जो है उसने खुद को इजेक्ट कर दिया। इजेक्ट क्या होता है? इजेक्ट का मतलब अगर प्लेन जा रहा है, ठीक है, इस टाइप का आपका प्लेन होता है, अगर प्लेन जा रहा है तो यहां से ना, यहां से इजेक्ट करने का ऑप्शन रहता है, यहां से इजेक्ट करने का ऑप्शन रहता है। अब प्लेन जाके आगे टकरा जाएगा या गिर जाएगा, पायलट ऊपर से निकल जाएगा। तो पायलट ने खुद को इजेक्ट कर लिया और वापस मिल भी गया। ठीक ऐसा ही लास्ट ईयर भी हुआ था, ठीक ऐसा ही लास्ट ईयर भी हुआ था। उसमें दो पायलट थे, एक पायलट शहीद हो जाते हैं, दूसरे पायलट बच जाते हैं। एक पायलट शहीद हो गए, नहीं बच पाए, दूसरे पायलट बच गए। इस बार वाले में एक ही पायलट था और ये पायलट बच गया और बाद में रेस्क्यू भी कर लिया गया, सेव्ड एंड रेस्क्यूड। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं। मिग 29 क्रैश क्यों होता है, थोड़े पुराने हो गए हैं और बाकी देखिए असली में क्रैश क्यों होता है। इस वाले केस के लिए तो इंक्वायरी बिठाई गई है, इन्वेस्टिगेशन बिठाई गई है, कारण निकल के आ जाएगा। यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन जो है वो बिठा दी गई है। पर देखिए, a board of inquiry has been ordered to investigate the cause of the incident. क्या कॉज है ये, इसके लिए बोर्ड ऑफ इंक्वायरी बिठा दी जा चुकी है। बाकी क्या कहते हैं, कारण देखिए पुराना हो गया है और तो क्या। नेक्स्ट चलिए, Putin says Russia can provide gas via Nord Stream 2। तीन पाइपलाइन थी इसके अंदर नॉर्ड स्ट्रीम 2 के अंदर। अभी कुछ टाइम पहले आपको पता होगा नॉर्ड स्ट्रीम जो है इसको सबोटाज किया गया। इसको क्या किया गया? सबोटाज किया गया। अब सबोटाज करने के बाद में नॉर्ड स्ट्रीम 2 को और नॉर्ड स्ट्रीम 1 को सबोटाज करने के बाद में अभी भी एक पाइपलाइन जो है, एक पाइपलाइन जो है ये अभी भी फंक्शनल है। ये क्या है? ये अभी भी फंक्शनल है। पुतिन कह रहे हैं कि एक नॉर्ड स्ट्रीम की पाइपलाइन के थ्रू, नॉर्ड स्ट्रीम 2 की पाइपलाइन के थ्रू हम आपको क्या कर सकते हैं, अभी भी नेचुरल गैस दे सकते हैं। क्या कर सकते हैं? नेचुरल गैस दे सकते हैं। और यूरोप को भयंकर जरूरत पड़ने वाली है, अगले एक महीने के अंदर भयंकर जरूरत पड़ने वाली है यूरोप को, क्योंकि विंटर्स आर कमिंग, विंटर के अंदर जरूरत पड़ेगी। तो रशिया कहता है, क्या कहता है? रशिया कहता है कि यूरोप को हम गैस दे देंगे, पर उन देशों को नहीं देंगे जिसने ऑयल के ऊपर, ऑयल के ऊपर प्राइस कैप लगाए हैं। ऑयल के ऊपर प्राइस कैप लगाए हैं तो हम नहीं देंगे, बाकी हम बाकी देशों को नेचुरल गैस दे देंगे। हमारी एक पाइपलाइन अभी भी फंक्शनल है, ठीक है। ये इतनी सी बात यहां पे कही जा रही है, बाकी यहां पे कुछ भी देखने लायक नहीं है। Why sir in winter? Winter में इसलिए क्योंकि इनके यहां पे पड़ती है बहुत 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 ज्यादा ठंडी, एकदम मतलब सिकुड़ जाएंगे, इनको बहुत गर्म कपड़े पहनने पड़ेंगे। इनका ऑफिस, इनका घर, इनके मॉल, इनके जो भी है रेलवे स्टेशन या फिर जो भी है एक्स वाई जेड, उसको गर्म रखने के लिए ना नेचुरल गैस की जरूरत पड़ती है। आग किससे लगाते हैं? Natural gas. हम लोगों के यहाँ क्या होता है, ठंड के टाइम में आग तापते हैं, लकड़ियां जलाते हैं, कोयला जलाते हैं, उससे धुआं हुआ होता है, बहुत दिक्कत होती है। ये लोग थोड़ा सा धुआं वगैरह नहीं लगाते हैं, ये लोग नेचुरल गैस से, एलपीजी वगैरह जो नहीं है उससे क्या कहते हैं अपने घरों को गर्म रखते हैं। तो उनको घर रख, गर्म रखना जरूरी है, वरना ठंड से मर जाएंगे, तो इनको जरूरी है। चलिए, और तो कुछ इसके अंदर इंपॉर्टेंट नहीं। नेक्स्ट देखिए, US Treasury's Yellen to visit in November for bilateral talks on economics. यहां पे क्या हुआ, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जो है वो बायलेटरल मीटिंग कर रही हैं अमेरिका की जो उनकी काउंटर पार्ट है, पार्ट है ट्रेजरी सेक्रेटरी जो है जेनेट येलेन, जेनेट येलेन, इनसे मिलने के लिए यहां पे लिखा हुआ है कि अभी गई हुई हैं। यहां पे आप देखेंगे Miss Sitharaman who is in Washington DC for IMF World Bank Group annual meeting. किसमें गई हुई है? IMF World Bank Group annual annual meeting, इसके अंदर गई हुई है एनुअल मीटिंग में। तो इस एनुअल मीटिंग में उन्होंने मुलाकात की जेनेट येलेन से। किससे? जेनेट येलेन से मुलाकात की, जो कि ट्रेजरी की सेक्रेटरी हैं फॉर यूएसए। वहां पे फाइनेंस मिनिस्टर नहीं, ट्रेजरी सेक्रेटरी होते हैं। उनसे मिली निर्मला सीतारमन। कौन? निर्मला सीतारमन मैम। ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर हैं, मिनिस्टर हैं, वहां जाके मिली। अब इन्होंने इनवाइट किया है, यहां मिलने के लिए गई और यहां जाके इनवाइट किया कि आओ तुम नवंबर में, आओ तुम नवंबर में इंडिया में आओ, बैठ के ना इंडिया प्लस यूएसए, इंडिया और यूएसए के बीच में, इंडिया और यूएसए के बीच में हम लोग बाइलेटरल, बाइलेटरल इकोनॉमिक रिलेशन और वर्ल्ड लेवल पे, वर्ल्ड लेवल पे इकोनॉमिक, अ, जो स्थिति है उसे कैसे सुधार सकते हैं उसके ऊपर बात करेंगे। एजेंडा जो है, एजेंडा बहुत ही वेरिड रहेगा, एजेंडा जो है वो बहुत ही वेरिड रहेगा, बिग एंड वेरिड रहेगा, जो कि बाद में बता दिया जाएगा। ये बातें इसके अंदर कही गई है। और ये सब कब हो रहा है? जी ट्वेंटी की जब लीडरशिप इंडिया को मिलने वाली है, चेयरमैनशिप इंडिया को मिलने वाली है, उससे पहले यूएसए की ट्रेजरी सेक्रेटरी का इंडिया में आना और फिर बातें करना इकोनॉमी को लेके, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बना देता है जेनेट येलेन की विजिट को। तो इनकी विजिट भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेगी, इसलिए मैं यहां स्टार मार्क कर रहा हूं। ये आर्टिकल अपने आप में भले ही इंपॉर्टेंट ना हो, पर इनकी विजिट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। ठीक है, चलिए। पुआल क्या होता है? पुआल वो जलाते हैं ना, घास होती है पुआल। इंजन प्रॉब्लम, वेदर और कम्युनिकेशन ब्रेक हो गया, यही कॉज बताएगा बोर्ड। ओके, गांव में पुआल जलाते हैं, बहुत बढ़िया। हाँ जी, चारा या फिर घास होती है पुआल। चलिए नेक्स्ट देखिए, हमारा आ गया यहाँ पे क्वेश्चन। क्वेश्चन हम लोग अब करना चालू करते हैं। फोन को ले लीजिए हाथ में और आपको ए बी सी डी दबाना है। अगर आपके पास में कोई एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन होती है तो वो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन भी दे सकते हैं। एक बार मैसेज करें, क्योंकि बहुत ज्यादा तड़तड़ तड़तड़ मैसेज आते हैं ना, तो ऊपर चले जाते हैं सही आंसर देने वालों के नाम। तो देखिए, Baltic pipe natural gas pipeline which was recently opened transport natural gas to which country. ये जो Baltic pipe natural gas pipeline है जो रिसेंटली ही खोली गई है, ये कौन सी कंट्री को नेचुरल गैस ट्रांसफर करती है? कौन सी कंट्री को नेचुरल गैस ट्रांसफर करती है? यूके, पोलैंड, स्पेन या फिर इटली? यूके को करती है, यूनाइटेड किंगडम इंग्लैंड को करती है, पोलैंड को करती है, स्पेन को करती है या इटली को करती है? चलिए, ओके, यस, योगेंद्र जी का आंसर आया है सी, सी मतलब स्पेन। योगेंद्र जी का आंसर आया है सी, सी मतलब स्पेन। नेक्स्ट है, और किसका आंसर है?
पाल बोलते हैं, ओके। अभिराम जी सी मतलब Spain, okay. Bhavani ji C Spain, Hrithik Khan ji C Spain, Shivangi ji A, Gautam ji C, Bhavani ji C, Shreya ji C, Shubham ji B, Jyoti ji C, Shivika ji A, Aparna ji B, okay. Spain सबको क्यों लग रहा है कुछ? Kusum ji A, okay. Shruti ji B, दूसरी श्रुति जी, दो दो श्रुति जी हैं बताइए, B. Bhavani ji C for Canada, Dilip ji A, BTS ji C, Anjali ji Poland, C मतलब स्पेन। चलिए Poland is the right answer है। कहां पे? पोलैंड तक ये नेचुरल गैस को पहुंचाएगी, ठीक है। अशोक जी ए, अमित जी इटली को, Arpit ji A, Shubham ji Poland, Sejal ji C. चलिए Poland is the right answer. Next चलते हैं अगले अपने क्वेश्चन की ओर। यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which term is used to define the field of chemistry which is related to linking molecules like those in living cells. जैसे लिविंग सेल्स के अंदर दो सेल को जोड़ते हैं, वैसे ही मॉलिक्यूल्स को जोड़ना, वो केमिस्ट्री का कौन सा फील्ड कहलाता है? A joint chemistry, B click chemistry, C snap chemistry, D biochemistry. इन चारों में से क्या कहलाता है? दो मॉलिक्यूल्स को आपस में जोड़ना, दो मॉलिक्यूल्स को आपस में जोड़ना, इसको क्या कहते हैं? याद होगा आपको रिसेंटली ही केमिस्ट्री के अंदर, रिसेंटली ही केमिस्ट्री के अंदर नोबेल प्राइज जो है, नोबेल प्राइज ये इसी जो इनमें से आंसर है उसी के ऊपर मिला है, जहां पे ज्वाइनिंग ऑफ मॉलिक्यूल्स जो है या मॉलिक्यूलर जॉइंट जो है उसके ऊपर मिला है। स्क्रीन ऊपर कर दीजिए, नहीं दिख रहा क्या लिखा है इसमें, तो कुछ लिखा ही नहीं बच्चे। चलिए आंसर आने शुरू हो गए। डी बी, डी मतलब बायो, बी मतलब click, click chemistry. Shivangi ji, Aparna ji B, Shruti ji C, BTS ji D, future IS ji B, Hrithik ji click chemistry, Kusum ji B, Shubham ji now it's it gets Nobel prize. Yogendra ji D मतलब biochemistry, Shivika ji B, Bhavani ji B for Baahubali sir, बहुत बढ़िया। Jyoti ji D, Shiv ji B, Shubham ji B for Bombay, बहुत बढ़िया।
और बी ही सही आंसर है, बी ही सही आंसर है, क्लिक केमिस्ट्री कहा जाता है। यहां पे ना लिविंग सेल्स देखने के बाद ना कुछ बच्चों को लग सकता है बायोकेमिस्ट्री है, पर यह है नहीं। ये है क्या, जोड़ा यहां पे मॉलिक्यूल्स को ही जा रहा है, बस एक एनालॉजी है। ये बताया गया कि लिविंग सेल्स को जोड़ते हैं वैसे ही जोड़ा जाएगा। तो आंसर होगा आपका B. B is the click chemistry. Click chemistry कहा जाता है जब मॉलिक्यूलर जॉइंट को पढ़ते हैं या मॉलिक्यूल्स को ज्वाइन किया जाता है। ठीक है, बी फॉर बनारस, बहुत बढ़िया। Fighter Tejas B, Gautam ji B. Next question को देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, ये तो पता होगा, क्रिकेट तो प्रेम करते हैं आप लोग। Who is the first Indian cricket captain to score 500 T20 international runs in a calendar year? A. Mahendra Singh Dhoni, B. Virat Kohli, C. Rohit Sharma and D. Shikhar Dhawan. Recently he as a captain 500 T20 international run एक कैलेंडर ईयर के अंदर स्कोर करने वाला कौन सा क्रिकेट कैप्टन बन गया है भाई? एम एस धोनी है, विराट कोहली है, रोहित शर्मा है या शिखर धवन है? कौन है? एम एस धोनी तो हो नहीं पाएंगे क्योंकि ये क्या है, फर्स्ट इंडियन क्रिकेटर की बात हो रही है, तो वो तो बने नहीं थे। आंसर आने लग गए हैं यहाँ पे, बहुत बढ़िया। विशाल जी, अंजलि जी, शुभम जी, बबीता जी, शिवांगी जी, श्रेया जी, भवानी जी, कुसुम जी, ऋतिक जी, अशोक जी, शिवांगी जी, विकास जी, अभिजीत, अशोक जी, अभिनंदन जी, कुसुम जी, शिविका जी, कुसुम जी, गौतम जी, शुभम जी, ऋतिक जी, दिलीप जी, ज्योति जी, विकास जी, फ्यूचर आईएएस जी, भवानी जी, कुसुम जी, नूतन जी, अपर्णा जी, सब लोग सी कह रहे हैं। शुभम जी सी फॉर कैलकटा, शर्मा जी का बेटा भवानी जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बीटीएस जी, अमित जी, शिव जी, योगेंद्र जी, श्रुति जी, श्रुति जी, दूसरी वाली Shruti ji, Anjali ji. Rohit Sharma is the right answer. सब लोग एकदम सही आंसर दे रहे हैं, सब लोग एकदम सही आंसर दे रहे हैं। Rohit Sharma is the right answer. Rohit Sharma पहला इंडियन क्रिकेटर बन गए हैं जो कि कैप्टन रहते हुए एक साल के अंदर 500 से ज्यादा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रन बना चुके हैं। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए, अगला हमारा क्वेश्चन कह रहा है National Payment Corporation of India has partnered with which country central bank to launch RuPay card? NPCI, National Payment Corporation of India NPCI ने कौन से कंट्री के साथ में, कौन सी कंट्री के सेंट्रल बैंक के साथ में पार्टनर किया है ताकि रूपे कार्ड, रूपे कार्ड चला सकें? कुछ दिन पहले मैंने पूछा था, इसका मुझे सही जवाब चाहिए बच्चों। हिटमैन, चलिए इसका सही जवाब मांगता है, क्यों? क्योंकि पढ़ाया हुआ तो भूला, भूलना नहीं चाहिए, है कि नहीं? नूतन जी ओमान, अपर्णा जी बी, बी मतलब ओमान, कुसुम जी बी, बी मतलब Oman, Shreya ji B, Vishal ji B, Abhinandan ji Oman, Kusum ji B, Vikas ji C, Aparna ji Oman, Nutan ji B, Gautam ji B, fighter Tejas ji B, Dilip ji, Kusum ji, Ashok ji, Hrithik ji, Shiv ji, सबका बी, श्रुति जी, हाँ जी, Shruti ji Oman, Sejal ji C, Abhiram ji Oman, Shruti ji, Gautam ji, Shivika ji, Dilip ji, Abhiram ji, सबका आंसर आ रहा है ओमान। बहुत अच्छा लगा, पढ़ाई हुई चीज आपको आ रही है, उस पढ़ाए हुए का आंसर आ रहा है। ज्योति जी बिल्कुल सही, B is the right answer. Next देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, आ गया। शुरुआत में किसने कहा था वर्ल्ड बैंक ने कितनी परसेंट रखी है जीडीपी ग्रोथ रेट? और अगर आपने यूट्यूब पे शॉर्ट्स देखे होंगे तो वहां से भी आपको ये क्लियर हो गया होगा। Utkarsh law law and CLAT channel जो है वहां पे आपको शॉर्ट्स मिल जाएंगे। As per the recent World Bank report, what is India's GDP projection in the current fiscal year 2022-23? World Bank के हिसाब से पूछा है। किसके हिसाब से? वर्ल्ड बैंक के हिसाब से। आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के हिसाब से नहीं पूछा है, आईएमएफ के हिसाब से नहीं पूछा है, वर्ल्ड बैंक के हिसाब से पूछा है। कितनी है? चलिए आंसर आ रहे हैं। ऋतिक जी, शुभम जी, फाइटर जी, अनिल, अंजलि जी, शुभम जी, अभिनंदन जी, ऋतिक जी, अमन जी, सेजल जी, बबीता जी, अपर्णा जी, शिविका जी, गौतम जी, श्रुति जी, विशाल जी, योगेंद्र जी, नूतन जी, शुभम जी, सेजल जी, सबका आंसर 6.5। एक चेंज है, सेजल जी ने कहा है सी, मतलब 7%। ओके, योगेंद्र जी, तरनप्रीत जी, तरनप्रीत जी काफी लेट बच्चे, कुसुम जी, फाइटर जी, शिव जी, ज्योति जी, विकास ji, B is the right answer. World Bank ने कहा है कि 6.4, 6.5% की ग्रोथ रेट रहेगी। वहीं आईएमएफ ने कहा है, आईएमएफ ने कहा है 6.8% की रहेगी। और आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है, सॉरी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो है, इसने कहा है 7% रहेगी। तो ये वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक को भी आप देख लीजिए, यही लिख देता हूं, 6.5% बताया है। ये प्रोजेक्टेड ग्रोथ रेट है 2022-2023 की। पहले आईएमएफ की अगर हम लोग बात करें जो जुलाई के अंदर मिले थे, जो जुलाई के अंदर इन्होंने ग्रोथ रेट दी थी, ये थी 7.4, पर वहां से घटा के अब इन्होंने माइनस पॉइंट सिक्स परसेंट कर दिया है, तो अब ये हो गया 6.8%। इसका कारण कल वाले में हमने देखा था, घटाने का कारण क्या था? इन्फ्लेशन था, इन्फ्लेशन था और दुनिया भर के अंदर बढ़ती, पूरे वर्ल्ड लेवल पे बढ़ती फूड क्राइसिस। क्या है? फूड क्राइसिस। इन सब के कारण चूंकि पूरी दुनिया के अंदर ही, पूरी दुनिया के अंदर ही डाउन ट्रेंड दिख रहा है, तो इंडियन इकोनॉमी में भी डाउन ट्रेंड होगा। ऐसा नहीं है कि दुनिया राइज कर रही है और इंडिया नीचे जा रहा है। ठीक है, ए ऑप्शन वाला भी कोई ऑप्शन लाओ ना सर। ओके ओके, ऐसा करते हैं, कल कल करते हैं। चलिए अगला क्या कह रहा है, Which tennis player won the Tel Aviv Open title in 2022? कौन से टेनिस प्लेयर ने तेल अवीव का ओपन टाइटल जीता है 2022 में? A Rafael Nadal, B Stefanos Tsitsipas, T silent है शायद, मतलब जिस हिसाब से ये लोग प्रोनाउंस करते हैं, Tsitsipas, C Roger Federer, D Novak जोकोविक। कौन है भाई बताओ तेल अवीव को ओपन टाइटल? पहले तो मुझे ये बताइए कि तेल अवीव है कहां पर, कौन सी कंट्री के अंदर है, और फिर उसके बाद में पहले आंसर दे दीजिए, या ये दोनों में से कोई एक चीज पहले कर दीजिए। तेल अवीव कहां है ये भी बताइएगा, ठीक है। Hrithik ji D Novak जोकोविक, okay. Anjali ji Novak जोकोविक, Shreya ji D, Abhinandan ji Tsitsipas, Aparna ji D, Hrithik Kant ji Novak, Vishal ji D, Abhiram ji D, Siddh ji D, Shivika ji D, Vikas ji D, Shruti ji may be D, Gautam ji D, Dilip ji, Babita ji, Shiv ji D, Kusum ji D होगा क्या? चलिए, फाइटर जी, अमन जी, ज्योति जी, अभिनंदन जी, सेजल जी, सेजल जी का अच्छा, अभिनंदन जी ने बताया इजराइल में है, ओके। शिवांगी जी, विकास जी, बीटीएस जी, योगेंद्र जी डी, सबका आंसर डी है तो मेरा भी आंसर डी है। आंसर होगा डी। आंसर क्या है? D is the right answer. अब मुझे बताइए तेल अवीव कहां पे है? तेल अवीव, Shiv Parvati ji Israel, okay. Gautam ji Israel, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सर स्पोर्ट्स वाला न्यूज मेरा वीक है, CLAT में प्रॉब्लम होगा क्या? नहीं, CLAT में नहीं, पर AILET की भी तैयारी हम लोग साथ में कर रहे हैं, AILET में आएंगे, उसके लिए तो पढ़ना पड़ेगा। चलिए योगेंद्र जी इजराइल, सेजल जी बी नहीं है बच्चे, डी है आंसर, ठीक है। तो तेल अवीव है आपका इजराइल के अंदर और जेरूसलम इसकी कैपिटल है, इजराइल की कैपिटल। पर इंडिया की जो एम्बेसी है, याद रखेंगे तेल अवीव के बारे में मैंने क्यों कहा, इंडिया की जो एम्बेसी है, इंडिया की एम्बेसी जो है वो तेल अवीव में। इनफैक्ट मैक्सिमम जो देश हैं, मैक्सिमम नेशंस की जो एम्बेसी है, जो एम्बेसी है वो तेल अवीव में है। जेरूसलम में यूएस की एम्बेसी है, जेरूसलम में यूएस की एम्बेसी है। कुछ साल पहले ये न्यूज काफी चर्चा में थी और इस वजह से मैंने आपको बता दिया, आपको भी क्लियर होना चाहिए। और तेल अवीव दुनिया की सबसे महंगी सिटीज में से भी एक है, दुनिया की सबसे कॉस्टली सिटीज में से भी एक है। तो यहां तक आज की क्लास का हमारा अपना सफर था। आई होप आपको आज के आर्टिकल समझ में आए हों। आज आर्टिकल थोड़े से ज्यादा थे, बट हमने, मैंने कोशिश की कि आप तक पहुंचे और हमने कोशिश की कि आप और हम मिलके जो भी दुविधाएं हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, उनका सॉल्यूशन कर पाएं, ठीक है। तो अच्छा लगा आप लोगों को पढ़ा के, आई होप आपको भी समझ में आया होगा और ऐसे ही पढ़ते रहिए। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।